24 दिसंबर राशि मेष ओवरव्यू।
आज आपका दिल और दिमाग दोनों ही पूरी मस्ती में रहेंगे। आपका मन काम में बिल्कुल नहीं लगेगा। आप शायद अपनी जिम्मेदारियां भी ठीक से ना निभा पाएं। मौज मस्ती करना गलत नहीं है, लेकिन आपको इसके साथ अपनी जिम्मेदारियों का भी ध्यान रखना चाहिए।
24 दिसंबर राशि मेष रोमांस।
आज आप अपने रिश्तों को रोमांस से भरपूर पाएंगे, जबकि आप एक लंबे समय से साथ साथ हैं। बच्चों एवं माता-पिता की उपस्थिति के बावजूद भी आज आप कुछ खास नयापन पाएंगे। ये आपके रिश्तों की गर्माहट का एक अच्छा सूचक है। इसे प्रकट करने से न हिचकिचाएं।
24 दिसंबर राशि मेष करियर।
आपकी नौकरी बदलने की सोच आज सत्य में परिणत हो सकती है। इससे आपको लंबे समय से चले आ रहे मानसिक दबाव से मुक्ति मिल सकेगी। नवीन प्रकल्प व अवसर सामने अवश्य हैं, लेकिन आपको अपनी प्रतिभा तो सामने लानी ही होगी। इसी तरीके से आप अपने भविष्य को सुखद बना सकेंगे।
24 दिसंबर राशि मेष फाइनेंस।
जमीन जायदाद बेचने के लिए यह दिन शुभ है, इसलिए अगर आप कोई जमीन खरीदना या बेचना चाहते हैं तो ये दिन आपके लिए लाभकारी है। आप ये सुनिश्चित कर लें कि आपने सभी जमीन संबंधित कागजात ध्यानपूर्वक जांच लिए हैं, क्योंकि सिर्फ एक मंगलकारी दिन आपको इतने बड़े लेन देन में भूल चूक होने से नहीं बचा सकता।
24 दिसंबर राशि मेष हेल्थ।
ऊर्जा का स्तर ज्यादा होने की वजह से आप अपना काम एक ही पल में खत्म कर सकते हैं। आध्यात्म की मदद से आप तनाव और भावनात्मक विकारों से बच सकते हैं। आप थकावट भी महसूस कर सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। आज आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा ताकि कोई भी बीमारी आपके पास न भटके।
24 दिसंबर राशि वृष ओवरव्यू।
आज आपका मन करेगा कि आप घर और ऑफिस से बाहर निकलकर प्रकृति का आनंद लें। आप अपने तनाव को खत्म करके अपने दिमाग को शांत करना चाहते हैं। इसके लिए आप अपने परिवार के साथ किसी बाग बागीचे में घूमने जा सकते हैं और वहां बैठकर गप्पे मार सकते हैं। आज का दिन आराम करने के लिए अच्छा है।
24 दिसंबर राशि वृष रोमांस।
आज अपने साथी से मिलने के लिए उस तरह से तैयार हो जाएं जैसे कि कुछ समय से रोजमर्रा की घरेलू दिनचर्या के कारण संभव नहीं हो पाया। बहुत लंबे अंतराल के बाद आज का दिन रोमांस एवं प्रेम से परिपूर्ण दिन होगा।
24 दिसंबर राशि वृष करियर।
आज का दिन विद्यार्थियों के लिए शुभ है। आपको आत्मविश्वास भरा हुआ मानस लेकर स्वयं पर यकीन करना चाहिए। आपका डर इस नींव को कच्चा कर देगा, इसलिए अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन करें।
24 दिसंबर राशि वृष फाइनेंस।
अंतर्राष्ट्रीय लेन देन और अंतर्राष्ट्रीय बाजार से जुड़े व्यवसायियों के लिए आज लाभकारी दिन है। इस मौके का फ़ायदा उठाएँ और जहाँ तक संभव हो अपना व्यापार बढ़ाएँ।
24 दिसंबर राशि वृष हेल्थ।
आज आपको पाचन में परेशानी हो सकती है। सिर्फ़ अच्छा, साफ़ और स्वस्थ भोजन लें, इससे आप अच्छा महसूस करेंगे। कोशिश करें कि आप आज तनाव से दूर रहें, क्योंकि इससे आपको पाचन क्रिया में परेशानी हो सकती है। शराब से भी दूर रहें।
24 दिसंबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज का दिन खूब मज़ा करने का है, इसका पूरा लाभ उठाएँ। इस समय आपको अपनी रोज की दिनचर्या से छुट्टी लेनी चाहिए। आप अपने प्रियजनों के साथ कहीं घूमने भी जा सकते हैं। अगर अभी आपने घूमने जाने के बारे में नहीं सोचा है तो अब सोच लें और किसी पिकनिक का आयोजन करें।
24 दिसंबर राशि मिथुन रोमांस।
आज आपके रोमांस के सितारे आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। आप अपने दोस्तों के साथ फ़िल्म देखने या डिनर के लिए निकल सकते हैं। ऐसे काम आपको आज खुश रखेंगे। रोमांस की दुनिया में कोई भी कदम आगे बढ़ाने से आज बचें।
24 दिसंबर राशि मिथुन करियर।
आज सफलता की इच्छा के कारण आप थोड़ा सा खतरा मोल लेने को भी तैयार रहेंगे। अच्छी बात यह है कि आपका विश्वास इसमें आपकी मदद करेगा। छोटी सी असफलता भी आपको कुछ ना कुछ सिखा सकेगी। अगर कोई परेशानी बड़ी दिखे तो भी घबराए नहीं, उसे भी हल करने की कोशिश करें।
24 दिसंबर राशि मिथुन फाइनेंस।
विदेश से होने वाले लेन देन या साझे के काम से अच्छे लाभ के संकेत हैं। खासकर किसी विदेशी पार्टी से साझेदारी की सोच रहे हैं तो बातचीत के लिए यह बहुत बढ़िया समय है। जो लोग किसी यात्रा पर निकले हैं, उन्हें अपने कार्यक्रम में बदलाव भी करना पड़ सकता है, क्योंकि इस दौरान उनके व्यवसाय में कोई नई प्रगति हो सकती है। आप कोई नया काम भी शुरू कर सकते हैं, जिससे आपकी संस्था को अच्छे लाभ मिलेंगे।
24 दिसंबर राशि मिथुन हेल्थ।
हो सकता है आज आप जुकाम या कोल्ड के शिकंजे में फंस जाएँ, इसलिए धूल भरे वातावरण से दूर रहें। अपनी सेहत को तंदुरुस्त बनाए रखने के लिए पत्ते वाली हरी सब्ज़ियाँ और सिट्रस फल खाएँ। शोर वाले इलाके से दूर रहें, क्योंकि आज आपको सर दर्द बने रहने की संभावना है।
24 दिसंबर राशि कर्क ओवरव्यू।
आज शायद आपको अपनी संप्रेषण कला का प्रयोग करके अपने आसपास के लोगों के बीच चल रहे तनाव को कम करना होगा। आप उस झगड़े का हिस्सा तो नहीं होंगे, लेकिन सुलह कराने के लिए आपको एक बिचौलिए के रूप में बुलाया जा सकता है।
आप किसी की तरफदारी न करते हुए सच का साथ देंगे। इससे आपके सहकर्मी आपसे बहुत प्रभावित होंगे।
24 दिसंबर राशि कर्क रोमांस।
आज अपने साथी के साथ समय बिताएँगे। वह पिछले कुछ समय की बोरियत से छुटकारा पा लेंगे। यही अपने साथी के प्रति प्रेम प्रदर्शित करने व बदले में प्रेम पाने का सही समय है।
24 दिसंबर राशि कर्क करियर।
यदि आपको किसी अच्छे काम की तलाश है, तब आज का दिन इसके लिए शुभ है। आप कुछ अच्छे साक्षात्कार देंगे। इनमें से कोई एक साक्षात्कार आपके लिए नौकरी का पथ आसान कर सकता है। IT के प्रोजेक्टों पर काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन समय पर काम पूरा करने वाला होगा।
24 दिसंबर राशि कर्क फाइनेंस।
यदि किराए के घर में रह रहे हैं तो आज अपने सपनों का घर खरीदने के लिए खोजबीन शुरू कर दें। इस दिशा में आज की कोशिश से अच्छे नतीजे मिलेंगे। आप पाएँगे कि जैसा घर ढूंढ रहे थे वो मिल गया, या कम से कम इतना तो हो गया कि घर के लिए ज़रूरी पैसे का इंतज़ाम हो गया। आज का दिन मंगलमय हो।
24 दिसंबर राशि कर्क हेल्थ।
ध्यान रहे, आज कुछ भी काम करते समय आप लापरवाही ना बरतें, वरना खुद को चोट भी लग सकती है। ऐसा समय चल रहा है जिसमें कोई दुर्घटना होने की संभावना है। बेहतर होगा कि आप सावधानी बरतें ताकि आप खुद को चोट लगने से रोक पाएँ। ध्यान रहे कि आप जो भी काम करें, बेहद सावधानी से करें और खुद को बिजली या फिर सड़क दुर्घटना से दूर रखें।
24 दिसंबर राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप अपने अधूरे सपनों को लेकर कुछ निराशा सी महसूस करेंगे। निराशा में समय व्यर्थ ना गवाएँ, बल्कि ये सोचें कि आप किस तरह से अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। अगर आप सही तरीके से और आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ें तो अवश्य ही सफल हो पाएँगे।
24 दिसंबर राशि सिंह रोमांस।
आज आप रंगीले मूड में होंगे और आपकी किसी आसपास के व्यक्ति से मुलाकात होगी। हल्का फुल्का रोमांस करना हानिकारक नहीं, पर इसको लेकर गंभीर ना हो। अकेले व्यक्ति के लिए आज का दिन अनुकूल नहीं। अगर बात आगे बढ़ती दिख रही है तो उसे आप दिल पर ना लें और यथार्थवादी बनें।
24 दिसंबर राशि सिंह करियर।
आज आपको नौकरी का वो प्रस्ताव मिलेगा जिसका विचार लंबे समय से आपके मन में चल रहा था। ये प्रस्ताव आपके सामने राहत के समान भी हो सकता है, क्योंकि आप नई नौकरी तलाश रहे हैं। नौकरी बदलते समय ये सोचें कि ये बदलाव आपके लिए सही है या नहीं। दीर्घावधि के लक्ष्यों की ओर ध्यान दें।
24 दिसंबर राशि सिंह फाइनेंस।
आप पिछले कुछ दिनों में कोई बड़ी खरीदारी करने की सोच रहे हैं, शायद कोई नई कार या बाइक, तो आज ये खरीदारी करने का शुभ दिन है। आर्थिक मामले में आज का दिन आपके अनुकूल है, तो आज अपनी कार या बाइक के सही मॉडल का चुनाव कर ही लें।
24 दिसंबर राशि सिंह हेल्थ।
अगर आप अच्छी तैराकी नहीं जानते तो कोशिश करें कि आप गहरे पानी से दूर रहें। आज आपके साथ पानी से संबंधित कोई घटना घट सकती है। किसी गहरे तालाब या सरोवर से दूर ही रहें, वरना आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। बाद में पछताने से अच्छा होगा कि आप पहले ही खुद को सुरक्षित रखें।
24 दिसंबर राशि कन्या ओवरव्यू।
अजीब और अपरिभाषित सा डर आज आपको परेशान कर सकता है। बिना किसी कारण डरने की जरूरत नहीं है और ना ही बेकार में परेशान होने की जरूरत है। इस डर की कोई वजह नहीं है।
24 दिसंबर राशि कन्या रोमांस।
आप किसी के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करने से पूर्व भली प्रकार सोच विचार कर लें। विवाह होने पर आपको अपने साथी की भावनाओं और इच्छाओं पर खरा उतरना होगा, इसलिए ये महत्वपूर्ण निर्णय भली प्रकार सोचकर ही लें।
24 दिसंबर राशि कन्या करियर।
आज आप आत्म परीक्षण की स्थिति में रहेंगे। आप सोचेंगे कि आप कितनी दूर आ चुके हैं, कितनी दूर और जाना है और आगे रास्ते में आपको और क्या मिल सकता है। इससे भविष्य में आपको अपने करियर को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी।
24 दिसंबर राशि कन्या फाइनेंस।
आज आपके लिए फायदे का दिन है। आपको लगेगा कि आज आपकी सभी व्यावसायिक योजनाएं काम कर रही हैं। आज किसी नए काम का जोखिम ले सकते हैं। आप इसके लिए किसी से सलाह लेने की सोच रहे हैं तो पहले निश्चिंत हो जाइए कि जिससे सलाह ले रहे हैं वह इस काम के लिए एकदम ठीक है या नहीं।
24 दिसंबर राशि कन्या हेल्थ।
किसी भी शारीरिक परेशानी का कारण ढूंढें और अगर जरूरत हो तो डॉक्टरी सलाह भी लें। स्वयं उपचार से आपकी तबीयत में सुधार होगा। आप बीमारी के कारण का पता लगाएं, अन्यथा वो फिर से उभर सकती है।
24 दिसंबर राशि तुला ओवरव्यू।
आज कोई बड़ा आपको ऐसी सलाह दे सकता है जो जिंदगी में आपके काम आए। आप सलाह के लिए किसी को ढूंढ भी नहीं रहे थे, लेकिन फिर भी अचानक से आपको लाभकारी सलाह मिल जाएगी। इस सलाह के लिए सलाहकार को अवश्य धन्यवाद करें।
24 दिसंबर राशि तुला रोमांस।
आज आपका एक निराशापूर्ण संबंध टूट सकता है। इसे रोकने के लिए आवश्यक है कि आपस में बातचीत करें, खुलकर अपने दिल की बात अपने साथी से करें।
24 दिसंबर राशि तुला करियर।
आज वो दिन है जबकि आपको अपने कार्यालय में अपने से ज्यादा क्षमता वाले कर्मचारियों को ट्रेनिंग के लिए चुनना होगा।
अगर आपके कर्मचारियों को आपकी ओर से प्रोत्साहन और प्रशंसा मिलेगी तो वे आपसे और अधिक वफादारी करेंगे। इसलिए आप अपने सबसे अच्छे कर्मचारियों को ये जरूर बताएं कि वो आपके लिए कितना मायने रखते हैं। इससे आने वाले समय में आपको बहुत लाभ होगा।
24 दिसंबर राशि तुला फाइनेंस।
इन दिनों आपके खर्चे खूब बढ़े हुए हैं, इसलिए खर्चे और आर्थिक स्थिति को लेकर थोड़ा व्यावहारिक बनिए। जब तक बहुत जरूरी ना हो जाए कोई भी चीज उधार ना खरीदें। वैसे बाजार की कई आकर्षक चीजें आपको लुभाएंगी, लेकिन खरीदिए वही जो आपके लिए नितांत जरूरी हो। ध्यान रखें, क्रेडिट कार्ड आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन जब इसके बिल के भुगतान की बारी आती है तो दिल बैठने लगता है।
24 दिसंबर राशि तुला हेल्थ।
आज आप महसूस करेंगे कि तनाव का स्तर बढ़ रहा है और ऊर्जा कम हो रही है। आप किसी भी अनचाही खबर से तनाव को बढ़ने न दें। आप ठंडा दिमाग रखें और ज्यादा तनाव न लें। थोड़ा योग और आराम करें, तभी आप अच्छा फल प्राप्त कर सकेंगे।
24 दिसंबर राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
अगर आज आपको मदद की जरूरत पड़ी तो आज आपके मित्र व रिश्तेदार पीछे नहीं हटेंगे। आज अपनों के सहयोग से आप अपनी समस्या आसानी से हल कर लेंगे। ये समय उनको ये बताने का भी है कि उनका सहयोग आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। अपना प्यार जताने में बिल्कुल संकोच ना करें।
24 दिसंबर राशि वृश्चिक रोमांस।
आज अपने रोमांटिक जीवन में कठिनाइयों को उत्पन्न न होने दें। आपके व आपके साथी या आपके माता-पिता के बीच मनमुटाव हो सकता है। गलतफहमी छोटी सी बात से शुरू होकर घर का चैन खराब कर सकती है। अपने व अपने जीवन साथी के बीच में संबंध सामान्य करने का प्रयास करें।
24 दिसंबर राशि वृश्चिक करियर।
आज ऑफिस से बाहर निकलकर आपको लोगों से मिलना चाहिए या फिर किसी सेमिनार में जाना चाहिए जिससे आपको नवीनतम तकनीक की जानकारी हासिल हो सके। अपने क्षेत्र में आपको लोगों से अपने संबंध बनाने की कोशिश करनी चाहिए। लोगों से दिल खोल कर मिलें तथा उनसे अपने बारे में चर्चा करने में ना हिचकिचाएं।
24 दिसंबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
अपने खर्चों पर नियंत्रण लगाएं। सिर्फ खरीदना है इसलिए खर्चते रहने की बात को काबू में लाएं। आज आपको ये भी लगता है कि आपके पास कुछ धन है जिसे खर्च करना जरूरी है और आप खरीदारी पर निकल पड़ेंगे। आज का दिन स्वयं के विषय में विचार करने का है। यदि आप अपने लिए कुछ करना ही चाहते हैं तब अपने दोस्तों के साथ समय बिताते हुए संतुलित खरीदारी कीजिए।
24 दिसंबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप अपनी जीवन शैली से गंदे और अस्वस्थ विकारों को निकाल फेंकें। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो आज उसे छोड़ने का उचित समय है। आज अपना ध्यान व्यायाम और स्वच्छ खान-पान पर केंद्रित करें। आप इस हफ्ते योग में समय बिताना चाहेंगे क्योंकि आप इस समय स्वास्थ्य को लेकर पूरी तरह जागरूक हैं।
24 दिसंबर राशि धनु ओवरव्यू।
आज आप मानसिक शांति पाना चाहेंगे। शांति आपके भीतर ही है, उसे बाहर ढूँढने की बजाय अपने अंदर खोजें। इसकी शुरुआत आप योग से कर सकते हैं। इसके परिणाम से आपको बहुत खुशी होगी।
24 दिसंबर राशि धनु रोमांस।
ना चाहते हुए भी आज आपका अपने साथी के साथ छुटपुट बातों पर मतभेद होगा। आपको चाहिए कि बिना बात पर अपने साथी पर गुस्सा ना उतारें। अपने उचित व्यवहार से आपसी गलतफहमियों को दूर करने का प्रयास करें।
24 दिसंबर राशि धनु करियर।
आज आपको अपने परिवार की तरफ़ से कोई व्यावसायिक प्रस्ताव मिल सकता है, जिसके बारे में आप विचार करेंगे। शायद पहले आप इस व्यवसाय से नहीं जुड़ना चाहते थे, लेकिन अब इस बारे में सोच रहे हैं। लेकिन अभी भी आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए। जो भी निर्णय लें, सोच समझ कर लें, क्योंकि अगर एक बार आप इस व्यवसाय में घुस गए तो फिर उसे छोड़ना मुश्किल हो जाएगा।
24 दिसंबर राशि धनु फाइनेंस।
सही तरीके से बनाई गई आपकी आर्थिक योजना को आज अच्छा लाभ मिलने वाला है। अपने बजट को बढ़िया से व्यवस्थित कीजिए, इससे आपका पैसा सही ढंग से उपयोग होगा और आपको इसका सही लाभ भी मिलेगा। इससे आपका बैंक बैलेंस भी बढ़ेगा।
24 दिसंबर राशि धनु हेल्थ।
आज आपको एलर्जी हो सकती है, इसलिए उपयुक्त दवाई अपने साथ रखें। कुछ सिरदर्द हो सकता है, इसलिए समय निकालकर आराम करें। आप फिर से अच्छा महसूस करेंगे।
24 दिसंबर राशि मकर ओवरव्यू।
आज आध्यात्म के प्रति आपकी भूख बढ़ेगी। आज आपको ये जानने की इच्छा होगी कि आप किस दिशा की ओर बढ़ रहे हैं। इस राह पर चलकर आप खुद को सही मायने में समझ पाएँगे। आगे बढ़ें और अपनी सभी योग्यताओं को उजागर करें।
24 दिसंबर राशि मकर रोमांस।
आज आप अपने साथी को अपनी ओर अत्यधिक आकर्षित पाएँगे। इस आकर्षण का आनंद उठाकर आपस में बांटें। आपका साथी इस प्यार के प्रदर्शन से सुख प्राप्त करेगा।
24 दिसंबर राशि मकर करियर।
अगर आप किसी नई नौकरी की खबर सुनने को बेताब हैं तो वो खबर आपको आज मिल सकती है। अपनी सोच सकारात्मक रखें। बुरे समय का सामना करने के लिए हमें अच्छे विचारों की ज़रूरत होती है, जो कि आपके पास हैं। इसके लिए आपको अपने सभी विकल्पों को ठीक से खंगाल लेना चाहिए।
24 दिसंबर राशि मकर फाइनेंस।
आज आपको ज़मीन जायदाद, व्यावसायिक प्रतिष्ठान आदि खरीदने से लाभ हो सकता है, क्योंकि इस प्रकार का खरीदने बेचने का चलन आजकल व्यवहारिक हो गया है। इस प्रकार के व्यवसाय में अचानक लाभ होने की संभावना बन सकती है। यदि आपके पास ऐसी किसी संपत्ति को खरीदने का अवसर आ रहा है तो आप उसे जल्दी खरीद लें। आज आप लंबे अरसे से ज़मीन जायदाद भवन जैसी अचल संपत्ति का विज्ञापन देख रहे हो तो देर ना करें, उसे जल्दी खरीद लें।
24 दिसंबर राशि मकर हेल्थ।
आज आपको सेहत को लेकर सावधानी बरतने और नियमित व्यायाम करने की आवश्यकता है। ज्यादा मेहनत वाली व्यायाम करें ताकि आपका पसीना निकले। अपना ध्यान व्यायाम में लगाएं, इससे आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। हो सकता है शुरुआत में आप थकावट महसूस करें, मगर बाद में आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी सेहत बेहतर हो रही है।
24 दिसंबर राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आप और आपके परिवार के लोगों के बीच छोटे मोटे झगड़े हो सकते हैं, जिनके कारण आप उदास हो जाएंगे। लगता है आज सब लोग अच्छे मूड में नहीं हैं, इसलिए आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। अपनी भावनाओं को प्रकट करने में जरा भी ना हिचकें, इससे आप अपने रिश्तों को मजबूत बना पाएंगे।
24 दिसंबर राशि कुंभ रोमांस।
आज आप ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो वस्तुतः आपसे छल कर रहा है। इससे बचें। इसका रिश्ता पहले ही किसी के साथ टूटा हुआ है। आप इस बात को जानने में सफल होंगे। आज किसी नए रिश्ते को मत अपनाइए। थोड़ा समय लें, जल्दबाजी ना करें।
24 दिसंबर राशि कुंभ करियर।
आज आपकी अपने सहकर्मियों से बहस हो सकती है। अगर आपके कार्यस्थल पर ऐसे लोग हैं जो शांति बनाए नहीं रख सकते, तो कम से कम आप अपनी जुबान पर काबू रखें। आज आप परिपक्वता दिखाएं, इससे आपको इज्जत मिलेगी।
24 दिसंबर राशि कुंभ फाइनेंस।
अपने काम में अपनी महारत के कारण आपको आज आर्थिक लाभ की अच्छी खबर मिलेगी। असल में आप अपनी नियोक्ता के लिए अच्छी कमाई करेंगे और बदले में वे आपको इसका इनाम देंगे। करियर और आर्थिक मामले में ये आपके लिए उपलब्धि है जिसके आप असली हकदार भी हैं। सब आपकी मेहनत से हुआ है, इसका लुत्फ उठाइए।
24 दिसंबर राशि कुंभ हेल्थ।
हाल ही में आपको दर्द और बुखार से गुजरना पड़ा होगा, परंतु अब आप बेहतर महसूस करेंगे। आप आराम करें और खुद को आने वाले समय के लिए तैयार करें। जीवन शैली में कोई भी बदलाव स्वास्थ्य विकार ला सकता है। आप मूड ठीक रखें तो आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा।
24 दिसंबर राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपको अपनी संप्रेषण कला का उपयोग करना होगा। आज आप अपने आप को शायद एक मुश्किल परिस्थिति में पाएंगे जो कि दूसरों के द्वारा पैदा की गई है। आपको अपनी समझ का उपयोग करते हुए इस परिस्थिति से बाहर निकलना होगा। सोच समझकर कदम उठाते हुए अपने आप को बाहर निकालें।
24 दिसंबर राशि मीन रोमांस।
आज आपके रोमांस के लिए बहुत अच्छा दिन है। आपकी मुलाकात आज किसी विपरीत लिंग के व्यक्ति से होगी। घर पर ना बैठकर दोस्तों के साथ बाहर निकलें और सामाजिक मेलजोल बढ़ाएं। आप हैरान होंगे क्योंकि आज रात आप किसी नए व्यक्ति से मिल सकते हैं। कम से कम कोई एक व्यक्ति आपको निहारेगा। अपनी अभिरुचि को प्रकट करने में संकोच ना करें। आपके लिए कुछ बहुत ही रोचक घटना घटने वाली है।
24 दिसंबर राशि मीन करियर।
बेरोजगारों के लिए आज का दिन शुभ समाचार ला सकता है। किसी विदेशी संस्थान से होने वाली सहयोग संधि से आय के स्रोत बढ़ने की संभावना है। प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए विद्यार्थियों को कड़ी मेहनत करनी होगी। आपका समर्पण और एक मार्ग पर चलने की आदत आपको सफलता दिलाएगी।
24 दिसंबर राशि मीन फाइनेंस।
भविष्य के लिए निवेश करने के लिए आपके सामने आज कई सारे विकल्प खुले हैं। आप अपने स्टॉक ब्रोकर या स्टॉक दलाल के पास जाएं, उससे स्टॉक के निवेश में सलाह लें। अगर स्टॉक में न निवेश कर मकान या प्रॉपर्टी में निवेश करना चाह रहे हैं तो ये भी बढ़िया विकल्प है। जो भी हो, आज का दिन अच्छा है। जहां निवेश करेंगे लाभ ही होगा। भविष्य के बारे में आज ही सोचिए, देखिए कल से ही मुनाफा सामने दिखेगा।
24 दिसंबर राशि मीन हेल्थ।
आज आप अच्छा महसूस करेंगे। इससे आपको काफी दिनों के बाद राहत की सांस मिलेगी। आज आपको उस व्यायाम पर ध्यान देना होगा जो आपकी मांसपेशियों को मजबूत बनाए। ध्यान रहे, अपनी मांसपेशियों पर ज्यादा दबाव न दें।